जिला सिरमौर के उपमंडल संगड़ा के अंतरगत गाओं में इस वक्त अद्रक खुदाई का काम चला हुआ है किसान अद्रक की खुदाई से काफी खुश है और रेट भी अच्छे मिल रहे हैं स्थाने लोगों का कहना है कि बीच के दौरान अच्छे रेट मिलते हैं जो की ढ़ाई से तीन हजार रुपे मान के हिसाब से अद्रक बीच के लिए ले जा रहे हैं किसान नरेश कुमार वर्मा वा उद्यसिंग चौहान तथा सुदर्शना परमार ने बताया कि अद्रक के बाद हम आलो की बुआई करते हैं जो की हमारी नगदी फसल है नगदी फसल के सासा लहसुन कावी सीजन चल रहा है जो की गुडाई पर आ रहा है इस वक्त पूरे किसान अपने खेतों में खुश नजर आ रहे हैं किसानों की नगदी फसल अद्रक लहसुन आलो विशेस किसानों को फाइदा पहुंचाती है जिसे की सिर्मार वासी बहुत खुश है और साथ ही किसान राम स्वरूप शर्मा ने बताया कि अद्रक किसानों की माली हालत को सुधाना है और अच्छे दाम मिले तो किसान इससे खुश होते हैं आदर शिमाचल प्यूरो रिपोर्ट ये हमारी नगदी फसल है और इस बार तो हमें अद्रक के रेट अच्छे मिले इसके साथ हमने लसन भी लगाए हुए है और मौसम के साथ साथ हमारी नगदी जो फसल है वह हमें अच्छी दाम में बिकरी ही है